दोस्तो आज जो भी मैं आपके साथ शेर करने जा रहा हूं इस वीडियो में मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरी बात को बहुत दिल लगा कर सुनना क्योंकि मैं भी नॉर्मली चीज़ें पढ़ता या सुनता रहता हूं लेकिन जिस दिन मैंने इस चीज़ को देखा पढ़ा जा सुना मेरी अपने रॉंक्टे खड़े हो गए और आँखों में पानी था और यह भी बोल देता हूं कि जूरी नहीं होता कि हर बार हम कुछ मोटिवेशन कुछ ताकत फर पावरफुल जोर से बोलकर ही होना चाहिए कई चीज़े बात ही ऐसी होती है कि वो अंदर तक आपको सब कुछ हिला कर रख देती है और बंदा सुपर चार्ज हो जाता है बच ऐसी कुछ आज बात है यह एक्चुल में जो भी स्टोरी है यह काफी परानी है पराने टाइम की है एक परसन कहते रेलवे स्टेशन पर खड़ा जहां पर टिकट की लाइन होती है वहां पर लाइन में खड़ा अपने केलोट टरन की वेट कर रहा था तो जब उसकी बारी आई उसको टिकट में मिली वो बड़ा नराश होकर वापस आ गया देखने में वो बड़ा अमीर लुक में जैसे पता चल जाता है कि ड्रेसिंग सेंस से जा उसके हाथ में जो कई बर कॉस्टली समान पकड़ा हुआ है कि यह परसन काफी रिच लग रहा है तो वहाँ पर एक खड़ा परसन उसको देख रहा था कि यह इतना नराश क्यों है लुक में यह इतना ज्यादा रिच लग रहा है लेकिन यह फेस से ऐसे लग रहा है जैसे बहुत ही अंदर से दुखी हो तो वो उसके पास आया और वो जो परसन उसके पास आया वो अमीर से पोचने के लिए उसके कपड़े फटे हुए थे वो देखने में बहुत ही ग्रीब लग रहा था तो उसने उस परसन से पूचा कि आप इतने निराश क्यों हो वो कहता कि मुझे ना अंदर से बड़ी शर्म आ रही है यह बताते हुए भी कि मेरे पास पैसे तो बहुत है लेकिन मैंने विदाउट प्लैनिंग बहुत सारा समान शॉपिंग कर ली है और जब मैं टिकट लेने के लिए लाइन में लगा तो मेरे पास यह परानी बात है क्योंकि तो मेरे पास पांचर पे शॉट है पांचर पे की कमी है जिस वज़े से मुझे टिकट नहीं मिली तो वो जो एक ग्रीब परसन था वो कहता यह कौन से बड़ी बात है आप ऐसे करो यह मेरे तरफ से आप दसर पे रखो क्योंकि पांचर पे आप टिकट में एड करो और पांचर पे रास्ते में आपके पास पैसे नहीं आपको जुरूत पड़ीगी तो वो उसके कपड़े देखकर उसका हुलिया देखकर उसका देखकर सब कुछ उसको लग रहा था नहीं जार इससे पैसे नहीं लेनी चाहिए वो यह तो आप ही मतलब इतनी मुश्किन में लग रहा है वो कहता नहीं नहीं मैं आपसे पैसे नहीं ले साथा वो कहता आप ऐसे न सोचो आप मेरे से पैसे लो वीर जी चलो उसने पैसे रख लिए अब वो जिद करने लगा मीर बंदा कि आप मुझे अपना नाम बताओ आप मुझे अपना अड्रेस बताओ क्योंकि मैं आपको अल्टिमेटली वापस आकर ये पैसे वापस करूँगा कहीं नहीं कि उसके मन में दस दिन के बाद वो जो अमीर बंदा था वो वापस उसी शेहर में उस बंदे की सर्च में आगया कि मैं उसको जूपकर उसके पैसे वापस करक्याओंगा तो नाम उसको पता था एक शहर पता था लेकिन proper उसका अड्रेस नहीं पता था तो जब वो वापस आया उसने किसी से पूचा कि यहां पर सुजान सिंग नाम का कोई बंदा रहता है कि पूरा पता है कि नहीं कि शायद वो तो नहीं कि जो कुल्चे चोले की रेडी लगाता है और वो बड़ा दयावान है लोगों की help करता है वो मीर में सुचा कि जार इतना बंदा वहां पर चौंक पर चला गया वो दूर खड़ा देख रहा था कि उसकी रेडी पर जो कुल्चे चोले की रेडी थी वहां पर एक लेडी अपने दो बच्चों के साथ एक छोटा बच्चा था उसको तो वो कुल्चे चोले की प्लेट लेकर दे रही थी लेकिन दूर खड़ा अमीर वो देखी जा रहा था कि यह क्या हो रहा है तो इतनी देर में वो कुल्चे चोले वाला बोला कि आप इसको मार क्यों रहे हो तो वो कहती कि यह अपनी प्लेट खा चुका है अब यह दूसरी मांग रहा है और चोटी बेटे ने अभी वो पहले ली है तो दूसरे के लिए मेरे पास पैसे नहीं है तो वो रीडी वाला बंदा कहता कि आप इतना परिशान की हो रहे है इतनी कौन से बड़ी बात है मैं आपको वैसे एक प्लेट देता हूँ कि आप अपने बच्चे को दे दो तो जो अमीर खड़ा था उसके दिल के अंदर कुछ हो रहा था कि यार जी हो क्या रहा है वो बंदा जो मतलब खुद इतना गरीब है कपड़े उसके फटे हुए है दिल से इतना अमीर कोई ऐसे कैसे हो सकता है मतलब इतना अंदर से उसने सब के साथ अपने आपको जोड़ के रखा हुगा है तो फाइनली वो उसके पास आ गया क बंदा कहता कि माफ करना मुझे मैंने आपको पचाना नहीं कहता इतनी जल्दी भूल दे नॉर्मली हम सब लोग क्या करते हैं कि जिसमें हमें पैसे देने हैं हम उनको भूलते नहीं है तो वो कहता कि मैंने आपसे कुछ दिन पहले स्टेशन पर टिकट के लिए पैसे डूंडता डूंडता आया हूं और मैं आपके पैसे वापस करने के लिए आया हूं मेरा नाम यह है उसने पर नाम बताया कि मैं इतना बड़ा मेरा कारूबार है बिजनस है और मैं आपके पैसे वापस करने आया हूं और वो कुल्चे छोले वाला पता क्या बोला कहता कि मैं आपको दिल से एक बात कहूँ कि तो चाए मैं गृरीब हूँ चाए मेरे पास पैसे नहीं होते लेकिन जो होता है उसमें मैं जितना मेरा गुजारा हो जाता है मैं वो कर लेता हूँ और जितना नॉर्मली आपने सुना होगा पंजाबी में कहते हैं दसवंद क्या होता है कि अपनी इंकम का 1 टेंथ आप दूसरों की हल्प के लिए यूज करो कहता है मेरे पास जितना होता है मैं उसमें से जितनी लोगों की हल्प कर सकता हूं अपने दिल से खुश रहने के लिए मैं उतनी करता हूँ मेरे गुरू ने मुझे यह इस खाया तो वो बंदा जो अमीर था वो वहाँ पर रो पड़ा फूट फूट कर जोर से कहता कि मैंने इतने गरीब से गरीब बंदे का इतना बड़ा दिल मतलब मैं इतने पैसे कमाता हूँ मुझे लगता था कि मुझे हर बंदा जानता है लेकिन एक ग्रीब बंदा मैंने जिसकी तरह एक दिन भी जी कर नहीं देखा आज तक कि कितना हो satisfied अंदर से और मेरी कैसी life है life हो तो ऐसी होनी चाहिए कि वो बंदा इतना खुश नसीब है हर कोई उसकी कितनी care करता है तो वो कहता कि बस मैं वो रो रहा था अमीर कहता बस आप मेरे से पैसे वापस ले लो उसने पता क्या कहा कहता कि देखो जी अगर आप मेरी एक बात मानो कहता हां बताओ कहता कि अगर आप मुझे सचे दिल से प्यार करते हो किते हैं करता हूं तो आप मुझे ये पैसे वापस ना करो आप क्या करना जो आप किसी को दी कि मेरे दिल को ये बात अंदर से इतनी ज्यादा लगी थी कि मैं भी रोने लगया था कहता कि जब आपको कोई जुरूरत मंद मिले गा तो ये पैसे आप उसको वापस करने जाते हैं, यह सोच कर, माइड में बहुत कुछ लेकर कि इसका अपनी उपर नहीं रखना, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं, जो यह सोचते हैं, कि आप इससे आगे खुशियां दे दो, तो यह बात में जायार मेरे दिल को पता निए आपके लगे जा नहीं ल मैं यह सोच रहा था हम लोग यह की दून में लगे रहती हैं यह नहीं हो पा रहा हमारी compliance इतनी रहती है सुबह से लेकर राट तक आप देखो complaint रह्ती हैं जर नहीं हर चीज से हमें complaint है अपनी हर एक चीज से कंपेलीन है, लिकिन कुछ ऐसे भी लोग है, शायद उनको ढ़गवान की तरफ से कुछ ना मिलके भी, इतना कुछ मिला हुआ हुआ है के, हम लोग उनको देखर हमें लगता है के यार क्या मजे में लाइफ जी रहे हैं, तो मतलब के यहां से मुझे ऐसे लग रहा है कि बस ऐसा बने कुछ ऐसा करें कि जिन्दगी में ये मज़ा जरूर आना चाहिए और मैं आपको यही कहूंगा कि ठीक है हम लोग अपने काम की तरफ लगे हुए हैं हमने भी लाइफ में बहुत सारी चीमेंट्स करनी हैं लेकिन अपनी लाइफ में ये चीज जरूर याद रखना कि दूसरों को खुशी देना कभी न बूलना जब तक आप दूसरों को खुशी देते रहोगे तब तक भगवान आपको भी खुश रखेगा ये पकी बात है इसको अजमा कर देख लेना हाँ ये सोच कर खुशी नहीं देनी कि मेरी खुशी तब ही मिलेगी जब मैं उसको खुश करूँगा और एक और बात एक और बात हम जो वन टेंथ निकालने की कोशिश करते हैं वो कोशिश करते हैं अपनी इंकम का लेकिन मैंने दिखा बहुत सारे लोग उनके अंदर जो गुन होते हैं न कहते हैं कि ये मेरा पॉस्टिव पॉइंट है ये मुझे चीज आती है जैसे हम लोग स्टडी वाले परसन है अगर आप किसी को आगे अपने गुन ट्रांसफर कर सको अपना पॉस्टिव चीज़े ट्रांसफर कर सको तो वो और भी अच्छी बात है पैसे से भी अच्छी बात है तो चलिए अपनी स्टडी की तरफ डट कर लगे रहें और जिंदगी में हमने ऐसे इंसान बनना है ये म वीडियो कैसे लगी यह जुरूर मुझे बताना comment box में लिखकर मैं आपके comments की wait करूँगा. तो all the best सभी बच्चों को जो कल exam दोने जा रहे हैं और जोनोंने कल का दिन अपनी study की तरफ devote करना है उन सभी बच्चों को भी all the best. Thank you so much.